शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। यह वीडियो जातीय आधारित गणना से संबंधित है और खासकर वैसे शिक्षकों से संबंधित है जो प्रगणक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। तो इस वीडियो में कमेंट के आधार पर आज हम लोग समझेंगे कि परिवार किसे कहेंगे, कब संयुक्त परिवार को दो अलग परिवार कर दिया जाएगा और कब अधिक संख्या होते हुए भी एक ही परिवार में रखेंगे। इसके बाद कब किसी भवन में दो मकान करेंगे। अगर किसी मकान में या भवन में दो चूल्हे जल रहे हैं तो उस भवन की नंबरिंग कैसे करेंगे, हमारे भवन अथवा मकान का नंबरिंग करने का आधार क्या होगा, परिवार संख्या के बाद परिवार की क्रम संख्या कैसे निर्धारित करेंगे, ये सभी बातें आज प्रैक्टिकली पेन और पेपर पर यहां समझेंगे। तो चलिए आइए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, एक बार समझ बना लेने पर ये बिल्कुल ही पेचीदा नहीं है, बस कंसेप्ट समझ लेना है, क्योंकि सभी प्रगणक अब अपने क्षेत्र में तीव्र गति से कार्यरत हैं और तुरंत उनका फॉर्मेट भी भरना है। किंतु जब तक भौतिक रूप से भवन मकान पर नंबरीकरण न हो जाए तब तक रफ वर्क में हम लोग ये 10 कॉलम वाला जो मकान विवरणी प्रपत्र है वो नहीं भर सकते हैं। तो आइए आज के इस वीडियो में इसी पर विचार करेंगे कि परिवार के किस स्थिति में हम दो मकान बनाएंगे, किस स्थिति में एक ही मकान रहने देंगे तथा भवन की कैसी स्थिति होगी कि उसमें दो मकान बनाएंगे या दो से अधिक बनाएंगे, या परिवार अधिक रहते हुए भी किस परिस्थिति में उस भवन में एक ही मकान संख्या रहने देंगे। चलिए वीडियो विस्तार से देखते हैं। तो आइए सबसे पहले परिवार की समझ बनाते हैं, किस स्थिति में दो परिवार करेंगे, किस स्थिति में एक ही परिवार रहने देंगे। तो यहां मान लिया जाए कि ये है महेश कुमार, इनके दो पुत्र हैं, रमेश कुमार और दूसरे पुत्र हैं राकेश कुमार। ठीक है, इन दोनों की शादी हो चुकी है, दोनों की पत्नियां हैं और रमेश कुमार की दो बेटी भी है, राकेश कुमार की जो है दो बेटे हैं। ये है परिवार की स्थिति। और महेश कुमार की पत्नी भी अभी जीवित है, इसी घर में है। अब ये नहीं समझना है कि ये एक परिवार हो गए और ये एक परिवार हो गए।
बिना पूछताछ के कुछ भी अपने से डिसीजन नहीं लेना है, यहीं से गड़बड़ी प्रारंभ होती है। तो सबसे पहले यहां भौतिक रूप में बातचीत करेंगे तो बातचीत के क्रम में यदि पता चले कि महेश कुमार जो है अपने पत्नी के साथ तथा अपने इन दोनों बेटे के साथ एक ही साथ रहते हैं, एक ही साथ इनका खाना बनता है, तो इस स्थिति में परिवार एक होगा। देखिए, खाना एक साथ बनना मतलब एक परिवार होना, ठीक है, तो ये एक परिवार होगा। अब बातचीत के क्रम में पता चला कि रमेश कुमार अपने पत्नी तथा बेटियों के साथ अलग रह रहे हैं तथा राकेश कुमार भी अपने दो बेटे और पत्नी के साथ अलग रह रहे हैं, दोनों लोगों का खाना भी अलग बन रहा है और महेश कुमार अपनी पत्नी के साथ किसी भी या तो रमेश कुमार में या राकेश कुमार में है, तो अब इस स्थिति में दो परिवार बनेगा, दो परिवार। ये हुआ परिवार का कॉन्सेप्ट। अब किंतु परिवार से ये अर्थ नहीं लगा लेना है कि दो मकान हो गया। आइए अब इस पर चलते हैं, पहले परिवार के बाद अब चलते हैं मकान पर। मान लिया जाए कि ये इनका मकान है, ठीक है, और इसी में ये लोग निवास करते हैं इस मकान में। अगर ये सभी एक साथ रह रहे हैं, कह रहे हैं कि हम लोग एक साथ हैं, तो यहां पर भवन संख्या भी मान लीजिए कि पहले ही प्रारंभ कर रहे हैं, तो भवन संख्या जीरो एक और मकान संख्या जीरो जीरो एक और परिवार संख्या एक और परिवार की क्रम संख्या एक, इतना समझ लीजिए होगा। कब? जबकि सभी लोग संयुक्त परिवार के रूप में यहां रह रहे हैं तब। किंतु यदि परिस्थिति थोड़ी अलग हुई, महेश कुमार ने कहा कि मैं रमेश कुमार के साथ रहता हूं और ये राकेश कुमार जो हैं ये अलग रह रहे हैं, अर्थात इनका खाना अलग बनता है और इनका खाना अलग बनता है, तो इस स्थिति में दो परिवार हो गया। अब क्या दो मकान भी हो जाएगा, ये जानेंगे तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। आइए यहां नंबरिंग पर देखते हैं। मान लिया जाए कि यह पहला भवन है, पहले ही बार आए हैं, तो भवन संख्या जीरो एक, मकान संख्या अब देखेंगे यहां कि दो परिवार हैं, किंतु यही एक इनका निकास द्वार है, अर्थात कोई अलग निकास द्वार नहीं है। अंदर भले खाना दो जगह बनता है, अर्थात दो परिवार हैं, किंतु निकास द्वार इनका एक ही है। तो इस स्थिति में इस पर मकान, यहां भवन संख्या तो हो गया, तो इस स्थिति में मकान संख्या चूंकि पहला ही है तो जीरो जीरो एक करेंगे, दो नहीं बनाएंगे, मकान एक ही रहने देंगे। भले इसके अंदर दो परिवार हैं, रमेश कुमार, राकेश कुमार और ये महेश कुमार इनके पिताजी रमेश, रमेश कुमार के साथ रह रहे हैं। तो दो परिवार अंदर हैं, किंतु यहाँ जो मकान संख्या है एक ही देंगे, जीरो जीरो एक। और इस स्थिति में परिवार की संख्या दो और परिवार की क्रम संख्या जीरो एक जीरो दो अपने मकान विवरणी प्रपत्र में दर्शाएंगे, जिसमें स्पष्ट कॉलम दिया हुआ है। अब यदि इस मकान में मान लिया जाए कि ये एक और दीवार दरवाजा होता, ये दरवाजा है, मान लिया जाए दरवाजा है और एक ये दरवाजा है, तो निकास द्वार क्या हो गया, एक हो गया। ठीक है, तो इस स्थिति में चूंकि परिवार तो दो निर्धारित हो गया और पता चला महेश कुमार से कि ये इनका है निकास द्वार रमेश कुमार का और ये है राकेश कुमार का, तो इस स्थिति में अब भवन तो एक ही रहेगा लेकिन मकान दो हो जाएगा। ठीक है, मकान दो। और उस स्थिति में अब क्या होगा कि ये तो मकान जीरो जीरो एक हुआ, ये हो जाएगा जीरो जीरो दो। ठीक है, मकान क्या हो गया, दोनों की संख्या अलग अलग हो गई, जबकि भवन की संख्या दोनों की एक ही रहेगी। किंतु परिवार दो हैं तो इस स्थिति में भी अब परिवार दो ही रहेंगे, क्योंकि कुल मिलकर दो ही परिवार हैं। तो इस मकान में परिवार संख्या यहां एक और इस मकान में भी परिवार संख्या एक दर्शाएंगे और परिवार की क्रम संख्या जीरो एक होगी इसमें और इसमें भी जीरो एक ही होगी। अब जीरो दो नहीं होगा, जीरो दो तब ही होगा जब एक मकान हो और इसी के अंतर्गत दो परिवार हो, तब होगा जीरो एक और जीरो दो। अगर अलग अलग यहां मकान निर्धारित कर दिया गया तो ये जो क्रम संख्या है परिवार की, ये जीरो एक जीरो एक ही रहेगी। जब एक ही निकास द्वार था तो भवन भी एक था, मकान भी एक था यहां, दोनों में, और इस मकान में दो परिवार थे तब जीरो एक और जीरो दो रहना चाहिए था। तो मुझे आशा है कि यहां पर परिवार का कंसेप्ट, परिवार संख्या का कंसेप्ट, मकान का, भवन का, और एक मकान में कितने परिवार हैं तो उसका नंबरिंग कैसे करेंगे, ये समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी शेष बच जाता है जो समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करें, उसके आधार पे वीडियो बनाया जाएगा। इसके पहले जो वीडियो बना है वो 20 मिनट का है और बहुत सारी बातें विस्तार से उसमें बताई गई है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उससे आप उस वीडियो पर जाकर लाभान्वित हो सकते हैं। धन्यवाद।